इन दिस वीडियो I am going to share with you all the lifetime worldwide box office collection of Bollywood film वक्त दोस्तों मूवी का पूरा नाम है वक्त दी रेस अगेंस टाइम चो रिलीस हुई ती 22nd April 2005 को और ये एक Bollywood ड्रामा फिल्म है जिसको 5 में से 3.5 स्टार की रेटिंग दी गई थी इसके डाइरेक्टर और प्रेडूसर का नाम है विप्पुल शहा इसके राइटर है आतिश कपाडिया चलिए बात करते हैं कास्ट की इसमें महा नायक अमिता बच्चन बॉलिवुट के खिलाडी अक्षे कुमार प्रियंका चोपडा शिफाली शहा बॉमा निरानी और राचपल यादव लीट रोल में और सपोर्टिंग चलिए बात करते हैं कड्रिकृट को तेक्षिंग को अब क्युक्रा तरह्ते करण फिर्म को lifetime worldwide जो total gross collection था वो था 42 करोड 48 lakh रुपीज का इसका budget था 16 करोड का अब बताने कि 16 करोड के budget के हिसाब से film को 2 verdict दी गई थी यानि hit और flop जो verdict होती है एक verdict थी जो film का इंडिया का lifetime net collection था उसके परपस के हिसाब से और एक verdict थी जो film का इंडिया का lifetime net collection था और इंडिया से भार का collection था दोनों को include करके चलिए verdict के बात करते हैं अब जैसे कि film का budget था 16 करोड का और film का इंडिया का lifetime net collection था 20 करोड 25 रुपे का तो उस हिसाब से जो film है वक्त इंडिया के collection के हिसाब से film को box office पर above average की verdict दी गई थी लेकिन इंडिया का net collection और इंडिया से भार का collection दोनों को include करके film को box office पर hit की verdict दी गई थी यानि कि film वक्त की जो official verdict है वो है hit की अब film के अदर total 7 गाने थे सबी गानों को compose के था अनु मलिक ने गानों के lyrics लिके थे समीर जी ने चलिए बात कर लेते हैं film की basic story के बाद अब film की जो story है उसमें focus किया जाता है अमिता बच्चन और अक्षे कुमार के उपर जो की बाप बेटे का रोल ने बाते हैं अब क्या होता है जो girlfriend होती है प्रियंका चोपड़ा अब एक बार प्रियंका चोपड़ा pregnant हो जाती है अब ऐसे में क्या होता है जो अमिता बच्चन है अक्षे कुमार को यानि इपने बेटे को उसकी गलती का रिलाइस करवाने के लिए उसको घर से बाहर निकाल देते हैं ताकि एक तो उनके बेटे अक्षे कुमार को उनकी गलती का एहसास हो और दूसरा उनको अपनी जिम्मेदारी का भी एहसास हो अब क उनको ये भी रिलाइस हो जाता है कि उनके पिता ने उनको घर से क्यो बार निकाला क्योंकि उन्होंने गलती की थी अब ऐसे में अक्षिकुमार को अपनी गलती रिलाइस होने के बाद वो क्या करते हैं ये तो आप लोगों को फिल्म देखरी पता चलेगा तो चलिए दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में फिल्हाल इतना ही मैं भुचतिन आप सबका दोस्त और मेरे इस चैनल बॉली व्यूस का होस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप सब भी बन चाएए मेरे दोस्त अब आप सबसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद